नमस्कार दोस्तों, study voice चैनल में आपका एक बार पुनः हार्दिक स्वागत है। आज मैं वनडे एग्जाम के लिए सामान्य विज्ञान से संबंधित कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आया हूं। तो आइए उन प्रश्नों को हम एक एक करके देखते हैं। पहला है कि प्रकाश वर्ष दूरी मापने का मात्रक है। तो प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहते हैं और एक प्रकाश वर्ष बराबर नौ दशमलव चार छः गुणे दस के घाते पंद्रह मीटर या फिर नौ दशमलव चार छः गुणे दस के घाते बारह किलोमीटर होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि लालटेन की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ना केशिका क्रिया के कारण होता है। तो क्रिया केशिका क्रिया होती है, लेकिन इसका मूल कारण पृष्ठ तनाव होता है। नेक्स्ट है कि प्रकृति में ज्ञात चार बलों में सबसे दुर्बल बल कौन सा है? तो वह है गुरुत्वाकर्षण बल। तो याद रखिएगा, गुरुत्वाकर्षण बल सबसे दुर्बल बल है। और चार प्रकार के बल होते हैं, एक गुरुत्वाकर्षण बल, दूसरा विद्युत चुंबकीय बल, तीसरा प्रबल नाभिकीय बल, चौथा दुर्बल नाभिकीय बल। तो इसमें गुरुत्वाकर्षण बल सबसे दुर्बल बल है। नेक्स्ट है कि वायुमंडल में पत्थर का एक टुकड़ा तथा एक कागज समान ऊंचाई से छोड़ने पर कागज का टुकड़ा धरती पर बाद में पहुंचेगा, क्योंकि वायुमंडल में हवा होती है, कागज का क्षेत्रफल ज़्यादा होगा जिससे उस पर ज़्यादा प्रतिरोध लगेगा और देर से पहुंचेगा। लेकिन निर्वात में छोड़ने पर समान ऊंचाई से दोनों साथ ही धरती पर आएंगे। नेक्स्ट है न्यूटन का प्रथम नियम जड़त्व का नियम तथा तीसरा नियम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है। तो न्यूटन के गति संबंधी तीन नियम है, उसमें से प्रथम नियम जड़त्व का नियम है, जिसके अनुसार कोई वस्तु यदि गति में है तो गति में ही रहेगी और स्थिर है तो स्थिर रहेगी जब तक उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए। और तीसरा नियम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है, जिसके अनुसार एक वस्तु दूसरी वस्तु पर जितना बल लगाती है दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर उतना ही बल लगाती है, लेकिन विपरीत दिशा में। नेक्स्ट है स्थिर जल में तेल का छिड़काव करने से पृष्ठ तनाव कम हो जाने के कारण मच्छर के लार्वा डूबकर मर जाते हैं। तो, तो जल में तेल डालने से मच्छर के लार्वा डूबकर इसलिए मर जाते हैं क्योंकि पृष्ठ तनाव कम हो जाता है तेल डालने से। नेक्स्ट प्रश्न है कि माइनस चालीस डिग्री पर फारेनहाइट तथा ये तथा सेल्सियस पैमाने समान होते हैं, यानी माइनस चालीस degree Fahrenheit is equal to minus चालीस डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट है कि चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का घनत्व अधिकतम होता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है कि हाइड्रोजन बंध के कारण। तो चार डिग्री पर जल का घनत्व अधिकतम होता है तथा आयतन न्यूनतम होता है। नेक्स्ट है कि इंद्रधनुष में लाल रंग सबसे ऊपर, बैंगनी रंग सबसे नीचे होता है और मध्य में हरा रंग होता है। याद रखिएगा, सबसे ऊपर लाल रंग होता है, सबसे नीचे बैंगनी रंग होता है सब और मध्य में हरा रंग होता है। ये प्राथमिक इंद्रधनुष की बात हो रही है। द्वितीयक इंद्रधनुष में ठीक उल्टा होता है, सबसे ऊपर बैंगनी रंग होगा और सबसे नीचे लाल रंग होगा, बीच में हरा रंग होगा। नेक्स्ट है कि ले, लेंस की क्षमता डायोप्टर से मापी जाती है। तो किससे मापी जाती है लेंस की क्षमता? डायोप्टर से।
अगला है किसी माध्यम में ध्वनि की चाल को एक मैक संख्या कहते हैं। एक मैक से अधिक होने पर पिंड की चाल सुपरसोनिक कहलाती है तथा पाँच मैक से ज़्यादा चाल होने पर हाइपरसोनिक कहलाती है। तो याद रखिएगा, मैक ध्वनि की चाल माप, मापा जाता है इससे, और एक मैक से ज़्यादा होने पर सुपरसोनिक हो जाती है और पाँच मैक से ज़्यादा होने पर हाइपरसोनिक कहलाती है ध्वनि की चाल। अगला प्रश्न है कि जल की सतह पर फैली तेल की परत रंगीन दिखाई देने का कारण क्या है? क्या है? तो इसका कारण है व्यतिकरण। तो याद रखिएगा, जल की सतह पर फैली परतें रंगीन क्यों दिखाई देती हैं? तो इसका कारण है प्रकाश का व्यतिकरण। नेक्स्ट है, प्रकाश के अपवर्तन के कारण अंतरिक्ष में तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। तो प्रकाश के परिवर्तन के कारण कई घटनाएँ होती हैं, जैसे कि पानी में कोई छड़ी अगर हो तो वो ऊपर दिखाई देती है, टेढ़ी भी दिखाई देती है। इसी प्रकार सूर्यास्त से पहले सूर्य का दिखाई देना और सूर्य डूबने के बाद भी सूर्य का दिखाई देना अपवर्तन के कारण होता है। नेक्स्ट है, सबसे बड़ा विषाणु पाक्स विषाणु होता है। तो याद रखिएगा, सबसे विषाणु कौन सा होता है? पाक्स विषाणु। नेक्स्ट है, नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण आयरिश करता है। तो कौन करता है? आयरिश। नेक्स्ट क्रोमैग्नन मानव को वर्तमान मानव का निकटतम पूर्वज माना जाता है। तो किस किस मानव को आधुनिक मानव का निकटतम पूर्वज माना जाता है? तो क्रोमैग्नन मानव को। नेक्स्ट है, समतल दर्पण से किसी वस्तु की पूरी लंबाई देखने के लिए समतल दर्पण की लंबाई वस्तु की लंबाई की आधी होनी चाहिए। यानी जितना लंबा कोई व्यक्ति होगा उसकी लंबाई का आधा लंबाई का अगर दर्पण होगा तो उसमें उसका पूरा प्रतिबिंब देखा जा सकता है। नेक्स्ट है, घरों का विद्युत परिपथ समानांतर क्रम में लगाया जाता है, न कि श्रेणी क्रम में। अगला है, बार बारिश केवल मादा में पाई जाती है स्त्रियों में, इसके आधार पर गर्भावस्था में लिंग का पता लगाया जाता है। तो किसमें पाई जाती है बार बारिश? केवल मादा में, और इसी के आधार पर गर्भावस्था के दौरान लिंग का पता लगाया जाता है कि वो नर है कि मतलब शिशु लिंग का परीक्षण किया जाता है इसके द्वारा। नेक्स्ट है, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन स्लाइडेन तथा स्वान ने किया था। किसने किया था? स्लाइडेन और स्वान ने कोशिका सिद्धांत दिया था। नेक्स्ट, डेंगू बुखार में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है और डेंगू बुखार एडीज मच्छर के काटने से फैलता है, ये वायरस जनित रोग है। नेक्स्ट है, पैरानोइया ऐसा रोग है जिसमें व्यक्ति को महान होने का भ्रम हो जाता है। इस रोग में व्यक्ति अपने को सबसे महान मानने लगता है। नेक्स्ट है, ऑन्कोजीन्स कैंसर के लिए जिम्मेदार है। तो ऑन्कोजीन्स एक ऐसा जीन है जो जिससे कैंसर पैदा होता है। नेक्स्ट है, फाइलेरिया रोग बाउचेरिया बैंक्रोप्टाई प्रोटोजोआ से होता है। तो किसके कारण होता है फाइलेरिया रोग? एक प्रोटोजोआ के कारण होता है जिसका नाम क्या है? बाउचेरिया बैंक्रोप्टाई।
और एक क्यूलेक्स मच्छर द्वारा फैलता है। इसका वाहक होता है क्यूलेक्स मच्छर, ये भी याद रखिएगा। डे, डेंगू बुखार के लिए एडीज मच्छर जिम्मेदार है और फाइलेरिया के लिए क्यूलेक्स मच्छर। नेक्स्ट, धमनियों में रक्तदाब शिराओं की अपेक्षा अधिक होता है। नेक्स्ट है ल्यूकीमिया को ब्लड कैंसर कहते हैं। इसमें श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या अत्यधिक बढ़ जाती है। याद रखिएगा, ब्लड कैंसर आमतौर पर लोग जानते हैं, इसका नाम है वैज्ञानिक भाषा में ल्यूकेमिया, और यह डब्ल्यू बी सी की संख्या में अत्यधिक वृद्धि हो जाने के कारण होता है और फास्फोरस बत्तीस द्वारा ल्यूकीमिया का निदान किया जाता है। नेक्स्ट है आमाशय की दीवार से जठर रस निकलता है जो अम्लीय होता है। तो याद रखिएगा, जठर रस कहाँ से निकलता है? आमाशय की दीवार से। और आमाशय की दीवार में जठर ग्रंथियाँ होती हैं, उसी से जठर रस निकलता है और ये अम्लीय होता है। इसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है जो भोजन को क्षारीय बना देता है। नेक्स्ट है विटामिन ए को संक्रमण रोधी विटामिन कहा जाता है। तो किस विटामिन को संक्रमण रोधी विटामिन कहा जाता है? तो विटामिन ए को। और विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी तथा जीरोप्थैल्मिया नामक बीमारी होती है। विटामिन ए गाजर, मूली, पपीता आदि में पाया जाता है। नेक्स्ट है पक्षियों में मुख्य उत्सर्जी पदार्थ यूरिक अम्ल होता है। तो पक्षियों में क्या होता है मुख्य उत्सर्जी पदार्थ? यूरिक अम्ल, इसीलिए इनको यूरोटिलिक कहते हैं। और मानव का मुख्य उत्सर्जी पदार्थ क्या होता है? यूरिया, इसे इसलिए मानव को यूरो, यूरियोटिलिक कहते हैं। नेक्स्ट है सांस द्वारा बाहर निकाली गई वायु में ऑक्सीजन कितने परसेंट होती है? सत्रह परसेंट। और जब व्यक्ति सांस अंदर खींचता है तो उसमें ऑक्सीजन लगभग इक्कीस परसेंट होती है, क्योंकि वायुमंडल में अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन है, बीस दशमलव नाइन नाइन परसेंट के लगभग ऑक्सीजन है, तो वो ऑक्सीजन लगभग इक्कीस परसेंट अंदर जाती है, लेकिन जब बाहर आती है तो सत्रह परसेंट ही उसमें ऑक्सीजन मौजूद होती है सांस में। नेक्स्ट है हाथी की गर्भकाल अवधि सबसे ज़्यादा होती है सभी जीवों में, कितनी होती है? 624 दिन। तो याद रखिएगा हाथी की गर्भावधि सबसे ज़्यादा होती है जीवों में, वो 624 दिन होती है। नेक्स्ट है उच्च द्विध्रुवीय आघूर्ण होने के कारण पानी एक अच्छा विलायक है। प्रश्न आया था कि पानी एक अच्छा विलायक है क्यों, तो उसका कारण है कि उसका उच्च द्विध्रुवीय आघूर्ण होता है। अगला प्रश्न है जब किसी कमरे के छोटे छेद से प्रकाश किरणें गुजारी जाती हैं तो प्रकीर्णन के कारण फैला दी जाती हैं, जिसे टिंडल प्रभाव कहते हैं। जैसे कोई कमरा में हो, उसमें कोई छिद्र रहता है और उसमें प्रकाश की रोशनी प्रवेश करती है तो प्रकीर्णन के कारण फैल जाती है और इसी को टिंडल प्रभाव कहते हैं। याद रखिएगा टिंडल प्रभाव। नेक्स्ट है मानव में छः सौ उनतालीस पेशियाँ पाई जाती हैं। तो मानव में कितनी पेशियाँ पाई जाती हैं? छः सौ उनतालीस।
नेक्स्ट है, वयस्क मानव के मेरुदंड में 26 हड्डियाँ होती हैं, मेरुदंड की बात हुई केवल, जबकि बच्चों में 33 हड्डियाँ होती हैं उनके मेरुदंड में। जैसे कि बच्चे जब होते हैं तो उसमें अस्थियों की संख्या 300 होती है और जब वयस्क व्यक्ति हो जाता है तो उसमें हड्डियों की संख्या 206 हो जाती हैं। 206 इसलिए हो जाती हैं कि पहले 300 होती हैं, उसमें कुछ हड्डियां आपस में जुड़ जाती हैं, इसलिए हड्डियों की संख्या कम हो जाती है। इसी प्रकार मेरुदंड में भी हड्डियों की संख्या बच्चों में पहले 33 होती है, बाद में 26 हो जाती हैं बड़े होने पर। नेक्स्ट है, रेशम का धागा प्रोटीन होता है। इसी प्रकार ये भी जान जाइए कि कपास सेलुलोज होता है, क्योंकि कपास पौधों या वृक्षों से प्राप्त होता है, जबकि रेशम का धागा कीट से प्राप्त होता है जो कि एक जीव है, इसलिए प्रोटीन होता है। नेक्स्ट है, मधुमक्खी का वास्तविक उत्पाद मधुमक्खी मोम है, शहद नहीं, क्योंकि शहद जो है खुद मधुमक्खी बनाती नहीं है, बल्कि वो पुष्पों से एकत्रित करती है। नेक्स्ट है, बंदूक का बट बनाने में अखरोट के वृक्ष का प्रयोग होता है। तो बंदूक बंदूक का बट बनाने में किसका प्रयोग होता है? अखरोट की लकड़ी का। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा पौधे कार्बनिक द्रव्य तैयार करते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा पौधे कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं, तो ये कार्बनिक द्रव्य है। नेक्स्ट है, हार्टिकल्चर में फल सब्जियों का संवर्धन अध्ययन किया जाता है। तो याद रखिएगा, हार्टिकल्चर या बागवानी कहते हैं इसके इसके अंदर फल सब्जियों का संवर्धन एवं अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, सूरजमुखी का तेल हृदय रोगियों के लिए लाभदायक है। तो प्रश्न आया है कि कौन सा तेल हृदय रोगियों के लिए उपयोगी है, तो सूरजमुखी का तेल। नेक्स्ट है, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम कैल्शियम हाइपोक्लोराइड है। तो क्या नाम है ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम? कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। और ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग जल के शुद्धिकरण में होता है। नेक्स्ट है, पेट्रोलियम के कुआँ से सबसे ज़्यादा मीथेन गैस निकलती है। तो कौन सी गैस निकलती है? मीथेन। और प्राकृतिक गैस मीथेन में सब, प्राकृतिक गैस सीएनजी में सबसे ज़्यादा मीथेन होती है। और कोयले की खानों से भी मीथेन गैस निकलती है। मीथेन को मार्स गैस कहते हैं। नेक्स्ट है, ब्रोमीन अधातु द्रव अवस्था में पाई जाती है। तो याद रखिएगा, कौन सी अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो ब्रोमीन। ब्रोमीन अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। अगर प्रश्न पूछे कि कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है, तो वो होगा पारा। धातु पूछे तो पारा, द्रव पूछे तो ये ब्रोमीन, मतलब धातु पूछे तो पारा और अधातु पूछे तो ब्रोमीन होगा आंसर। नेक्स्ट है, सोडियम धातु को मिट्टी के तेल में रखा जाता है, क्योंकि सोडियम धातु खुले में रखने पर प्रकाश के द्वारा अभिक्रिया करके खतरा पैदा करती है। नेक्स्ट है, भूमिगत जल का प्रमुख प्रदूषक आर्सेनिक और फ्लोराइड होते हैं।
नेक्स्ट, जर्मन सिल्वर तांबा, जस्ता तथा निकिल से मिलकर बनता है। तो याद रखिएगा जर्मन सिल्वर में तांबा, जस्ता, निकिल, ताजानी, ताजानी एक वर्ड बैठा लीजिएगा, याद रहेगा। ये प्रश्न आता है कि किसमें सिल्वर नहीं है, तो जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं होता, इसमें नाम में सिल्वर लगा है लेकिन इसमें सिल्वर होता नहीं है। नेक्स्ट है, शर्करा के किण्वन से एथेनॉल प्राप्त होता है। तो जब शर्करा का किण्वन होता है तो एथेनॉल उससे पैदा होता है। नेक्स्ट है, कोहरा गैस में द्रव का कोलाइडी रूप है। तो किसमें किसका है? गैस में द्रव का, क्योंकि कोहरा वायुमंडल में बनता है, गैसों में जब द्रव उपस्थित हो जाता है तो वहीं कोहरा का रूप ले लेता है, इसलिए गैस में द्रव का है और कोलाइडी रूप है। नेक्स्ट है, लिटमस लाइकेन से प्राप्त होता है। तो लिटमस लाइकेन से प्राप्त होता है। लाइकेन किससे बने होते हैं? सहजीवी, ये उदाहरण है किसका? कवक और शैवाल का। याद रखिएगा कवक और शैवाल दो जीव मिलकर सहजीवी एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं, तो लाइकेन कहते हैं इसे। और लाइकेन वायु प्रदूषण के अच्छे सूचक हैं, क्योंकि जहाँ पर वायु प्रदूषण होता है वहाँ पर लाइकेन नहीं उगते हैं, नहीं पैदा होते हैं। तो दोस्तों ये अति महत्वपूर्ण प्रश्न थे सामान्य विज्ञान से, ये आपकी परीक्षाओं में काफ़ी लाभ पहुंचाएंगे। तो वीडियो देखने के बाद ये प्रश्न आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।